श्री सत्य नारण कथा पहला अध्याए एक समय की बात है नेमी शारणे तीर्थ में शौनक आदी 88,000 रिशियों ने श्री सूजी से पूछा हे प्रभु इस कल्युग में वेद विध्याराइत मनश्य को प्रभुभक्ती किस प्रकार मिल सकती है तथा उनका उद्धार कैसे हो होगा ये मुनिशिष्ट कोई ऐसा तब बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनवान्चित पल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व शास्त्रों के ग्याता सूजी बोले ये वैश्णों में पूछ आप सभी ने प्राणि के हित की बात पूछी है इसलिए मैं एक ऐसे शेष्ट व्रत को आप लोगों को बताऊंगा जिसे नारज जी ने लच्मी नारण जी से पूछा था और लच्मी पती ने मुनी शेष्ट नारज जी से कहा था आप सब इसे ध्यान से सुनिए एक समय की बात है योगी राज नारज जी दूसरों के हित की इच्छा लिए अनेकों लोकों में घूमते हुए रत्यू लोक में आप पहुँचे यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन्मे प्राय सभी मनुश्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका दुख देख नारज जी सोचने लगे कि कैसा यत्न किया जाए जिसके करने से निश्चित रूप से मानाव के दुखों का अन्त हो जाए इसी विचार पर मनन करते हुए वह विश्णू लोक में गए वहां देवों के देव इस नारण की इस्तूति करने लगे जिनके हाथों में शंक, चक्र, गदा और पद्म दे, गले में वर्माला पहने हुए थे इस्तूति करते हुए नारज जी बोले, हे भगवान, आप अत्यन्त शक्ती से संपन है, मन तथा वानी भी आपको नहीं पा सकती, आपका आदी, मध्य तथा अंत नहीं है निर्गुन स्वरूप, स्रष्टी के कारण भक्तों के दुखों को दूर करने वाले हैं, आपको मेरा नमस्कार है नारज जी की इस्तुति सुन, विश्णु भगवान बोले, हे मुनिशेष्ट, आपके मन में क्या बात है, आप किस काम के लिए पधा रहे हैं, उसे निसंकोच कहो इस पर नारज मुनि बोले, कि मृत्य लोक में, अनेक योनियों में, जन्मे मनुष्य अपने कर्मों के दौरा, अनेको दुख से दुखी हो रहे हैं, हे नात, आप मुझ पर दया रखते हैं, तो बताइए, कि वै, मनुष्य थोड़े प्यास से ही, अपने दुखों से कैसे छुटकारा पा सकते हैं, श्री हरी बोले, हे नारत, मनुष्यों की भलाई के लिए, तुमने बहुत अच्छी बात पूछी है, जिसके करने से, मनुष्य मोहों से छूट जाता है, वह बात मैं कहता हूँ, उसे सुनो, स्वर्ग लोक, व्यम्रत्यों लोक, दोनों में, एक द पुन्य देने वाला है, आज प्रेमश होकर, मैं उसे तुमसे कहता हूँ, श्री सत्यनारण भगवान का यह व्रत, अच्छी तरह विधान पूरक करके, मनुष्य तुरंधी, यहां सुक भोग कर, मरने पर मोक्ष पाता है, श्री हरी के वचन सुन, नारत जी बोले, उस व्र इस व्रत को किस दिन करना चाहिए, सभी कुछ विस्तार से बताएं, नारत की बात सुनकर, श्री हरी बोले, दुख वै शोक को दूर करने वाला, यह सभी इस्थानों पर विजय दिलाने वाला, मानाओ को भक्ति वै शर्दा के साथ, शाम को श्री सत्यनारण की पूजा धरम पर आयन होकर, ब्रामन वै बंधूं के साथ करनी चाहिए, भक्ती भाव से ही नैवेध्य, केले का फल, घी, धूद और गेहुं का आटा सवाया ले, गेहुं के स्थान पर साथी का आटा, शक्कर तथा गुड लेकर, वै सभी भक्षन योग्य प्रदार्तुम को मिला कर, भगवान को भोग लगाए, ब्रामन सैथ बंधूं बांधूं को भी भोजन कराए, उसके बाद स्वयम भोजन करे, भोजन कीर्दन के साथ भगवान की भक्ती में लीन हो जाए, इस तरह सत्यनारण भगवान का यहवरत करने पर मनुष्य की सारी इच्छाएं निश्चित र ल्यूग में, मौक्ष का यही एक सरल उपाय बताया गया है, इती श्री सत्यनारण भगवरत कथा का पहला अध्याय संपूर्ण, श्री सत्यनारण कथा दूसरा अध्याय, सूद्जी बोले, हे रिशियों जिसने पहले समय में इस भगवान को किया था, उसका इतिहास कहता ह ध्यान से सुनो, सुन्दर काशिपुरी नगरी में एक अत्यन्त निर्धन ब्रामन रहता था, बूग प्यास से परिशान वे धर्ती पर घुमता रहता था, ब्रामनों से प्रेम करने वाले भगवान ने एक दिन ब्रामन का वेश धारन कर उसके पास जाकर पूचा, हे वेप नित्य दुखी होकर तुम प्रत्वी पर क्यों घुमते हो, दीन ब्रामन बोला, मैं निर्धन ब्रामन हूँ, भिक्षा के लिए धर्ती पर घुमता हूँ, हे भगवान, यदि आप इसका कोई उपाय जानते हो, बताइए, व्रद्ध ब्रामन कहता है कि सत्यनारण भगवान मनोवांचित पल देने वाले हैं, इसलिए तुम उनका पूजन करो, इसे करने से मनुष्य सभी दुखों से मुक्त हो जाता है, व्रद्ध ब्रामन बनकर आए, सत्यनारण भगवान, उस निर्धन ब्रामन को व्रत का सारा विधान बताकर अंतर ध्यान हो गए, ब्रामन मन ही मन सोचने लगा कि जिस व्रत को व्रद्ध ब्रामन करने को कह गया है, मैं उसे जरूर करूँगा, यह निश्चय करने के बाद उसे रात में नीद नहीं आई, वह सवेरे उटकर सत्यनारण भगवान के व्रत का निश्चय कर दिक्षा के लिए चला गया, उस दिन निर्धन ब्रामन को दिक्षा में बहुत धन मिला, जिससे उसने बंदू बांदू के साथ मिलकर शिरी सत्यनारण भगवान का व्रत संपन किया, भगवान सत्यनारण का व्रत संपन करने के बाद वै निर्धन ब्रामन सभी दुखों से छूट गया और अनेक प्रकार की संपतियों से उसी समय से यह ब्रामन धर्मास इस व्रत को करने लगा, इस तरह से सत्यनारण भगवान के व्रत को जो मनुष्य करेगा, वै सभी प्रकार के पापों से छूट कर मुक्ष को प्राप्त होगा, जो मनुष्य इस व्रत को करेगा, वै भी सभी दुखों से मुक्त हो जाएगा, सूर्जी बोले इस तरहे नारत जी से शृरी नारैन का कहा हुआ मैंने तुम से कहा ये विपरों मैं अब और क्या कहूं रिशी बोले ये मुनिवर संसार में उस विपर से सुनकर किस किस ने इस वृत को किया है हम सब इस बात को सुनना चाहते है इसके लिए हमारे मन में शर्धा का भाव है सूद्जी बोले हे मुनियों जिस जिसने इस व्रत को किया है वह सब सुनो एक समय वही विप्र धन्वे एश्रियों के अनुसार अपने बंधू बांधों के साथ इस व्रत को करने को तयार हुआ उसी समय एक लकडी बेटने वाला बुड़ा आदमी आया और लकडियों को बहार रखकर अंदर ब्रामन के घर गया प्यास से दुखी वह लकडारा उनको व्रत करते देख विप्र को नमसकार कर पूछने लगा कि आप यह क्या कर रहे हैं तथा इसके करने से क्या फल मिलेगा किर्पया मुझे भी बताएं ब्रामन ने कहा कि सब मनों कामनाओं को पूरण करने वाला यह सत्यनारन भगवान का व्रत है इनकी किर्पा से ही मेरे घर में धन धान्यादी की व्रद्धी हुई है वेपर से सत्यनारन रत के बारे में जानकर लकड हारा बहुत प्रसन हुआ चरणाम रत लेकर वेपरसात खाने के बाद वे अपने घर गया लकड हारे ने मन में संकल्प किया कि आज लकडी बेटने से जो धन मिलेगा उसी से श्री सत्य नारण भगवान का खुत्तम व्रत करूंगा मन में इस विचार कूले बूढा आदमी सिर पर लकडियां रख उस नगर में बेटने गया जहां धनी लोग जादा रहते थे उस नगर में उसे अपनी लकडियों का दाम पहले से चार गुना अधिक मिला व्रत प्रसंता के साथ दाम लेकर केले, शकर, घी, दूद, धई और गेहूं का आटा ले और सत्य नारण भगवान के व्रत की अन्य सामगरियां लेकर अपने घर गया वहां उसने अपने बंधू बांधूं को बुलाकर विधी विदान में सत्य नारण भगवान का पूजन और व्रत किया इस व्रत के प्रभाव से वैबूढा लकडा आरा धन पुत्र आदिस युक्त होकर संसार के समस्त सुक भोग कर अंत काल में बैंकुट धाम कला गया इती श्री सत्य नारण रत कता का दूसरा अध्याय संपूर्ण श्री सत्य नारण कता तीसरा अध्याय सूज जी बोले भेशेष्ट मुनियों अब आगे की कता कहता हूं पहले समय में उलका मुख नाम का एक बुद्धिमान राजा था वे सत्य वक्ता और जितेंद्रिय था प्रति दिन देव इस्थानों पर जाता और निर्धनों को धन दे कर उनके कश्ट दूर करता था उसकी पत्नी कमल के समान मुख वाली तथा सती साध्वी थी भद्रशीला के नदी के तट पर उन दोनों ने श्री सत्यनायन भगवान का व्रत किया उसी समय साधू नाम का एक वैश्य आया उसके पास व्यापार करने के लिए बहुत सा धन था राजा को व्रत करता देख वह विनाय के साथ पूछने लगा हे राजन भक्ती भाव से पूर्ण होकर आप यह क्या कर रहे हैं मैं सुनने की इच्छा रखता हूँ आप मुझे बताए राजा बोला हे साधू अपने बंधू बांधों के साथ पूत्रादी की प्राप्ती के लिए एक महाशक्ति मान श्री सत्यनारन भगवान का वरत वै पूजन कर रहा हूँ राजा के वचन सुन सादू आदर से बोला हे राजन मुझे इस वरत का सारा विधान कईए आपके कथना उनसार मैं भी इस वरत को करूँगा मेरी भी संतान नहीं है और इस वरत को करने से निश्चित रूप से मुझे संतान की प्राप्ती होगी राजा से वरत का सारा विधान सुन व्यापार से निवरत हो वै अपने घर गया सादू वैश्य ने अपनी पत्नी को संतान देने वाले इस वरत का वरणन कह सुनाया और कहा कि जब मेरी संदान होगी तब मैं इस रत को करूँगा सादू ने इस तरह के वचन अपनी पत्नी लिलावती से कहे एक दिन लिलावती पती के साथ आनन्दित हो संसारिक धरम में प्रवर्थ होकर सत्यनारान भगवान की किरपा से गर्भवती हो गई दस्वे महीने में उसके गर्भ से एक सुन्दर कन्या ने जनम लिया दिनों दिन वह ऐसे बढ़ने लगी जैसे की शुक्ल पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है माता पिता ने अपनी कन्या का नाम कलावती रखा एक दिन लिलावती ने मीठे शब्दों में अपने पती को याद दिलाये की आपने सत्यनारान भगवान के जिस व्रत को करने का संकल्प किया था उसे करने का समय आ गया है आप इस व्रत को करिये सादू बोला हे पिरिये इस व्रत को मैं अपनी पुत्री के विवा पर करूँगा इस प्रकार अपनी पत्नी को आश्वासन देकर वह नगर को चला गया कलावती पिता के घर में व्रद्धी को प्राप्त हो गई साधू ने एक बार नगर में अपनी कन्या को सक्षियों के साथ खेलता देख तुरन दूद को बुलाया और कहा कि मेरी कन्या विवा के योग्य हो गई है और तुम इसके लिए योग्य वर देखकर आओ साधू की बात सुनकर दूद कंचन नगर में पहुँचा और वहाँ देख भालकर लड़की के सुयोग्य वानिक पुत्र को ले आया सुयोग्य लड़के को देख साधू ने बंदू वाधों को बुलाकर अपनी पुत्री का विवा उस वनिक पुत्र के साथ करा दिया लेकिन दुर्भाग्य की बात ये की साधू ने अभी भी सत्यनायन भगवान का वरत नहीं किया इस पर श्री भगवान क्रोधित हो गए और श्राप दिया की साधू को अच्चा दिक दुख मिले अपने कारे में कुशल साधू बनिया जमाई को लेकर समुंदर के पास इस्तित होकर रत्नसारपुर नगर में गया वहाँ जाकर दामाद और ससुर चंदर केतू राजा के नगर में व्यापार करने लगे एक दिन भगवान सत्य नारण की माया से एक चोर राजा का धन चुरा कर भाग रहा था उसने राजा के सिपाईयों को अपना पीछा करते देख चुराया हुआ धन वहां रख दिया जहां साधू अपने जमाई के साथ ठहरा हुआ था राजा के सिपाईयों ने सादू वैश्य के पास राजा का धन पड़ा देखा तो वैससुर जमाई दोनों को बांद कर प्रसंता के साथ राजा के पास ले आए और कहा कि इन दोनों चोरों को हमने पकड़ लिया आए आप आगे की कार्यवाही की आग्या दें राजा की आग्या से उन दोनों को कठिन कारावास में डाल दिया गया और उनका सारा धन भी उनसे छीन लिया गया श्री सत्यनारण भगवान के श्राप्त से साधू की पत्नी भी बहुत दुखी हुई घर में जो धन रखा था उसे चोर चुरा के ले गये शारिरिक तता मानसिक पीड़ा और भूग प्यास से अति दुखी हो अनिकी चिंता से कलावती एक दिन किसी ब्रामन के घर गई वहां उसने स्री सत्यनारण भगवान का व्रत होते देखा फिर कठा सुनी और प्रसाद घरन कर वह रात को घर वापस आई माता ने कलावती से पूचा हे पुत्री तुम अब तक कहा थी और तेरे मन में क्या है कलावती ने अपनी माता से का हे माता मैंने एक ब्रामन के घर में श्री सत्यनारण भगवान का व्रत देखा गन्या के वचन सुन लिलावती भगवान के पूजन की तैयारी करने लगी लिलावती ने परिवार्वे बंधों से सत्यनान भगवान का पूजन किया और उनसे वर मांगा कि मेरे पती तथा जमाई शिग्र घरा आ जाएं साथ ही यह प्रात्ना की हम सबका अपराज शमा करे श्री सत्यनान भगवान इस वरत से संतुष्ठ हो गए और राजा चंदर केतु को सपने में दर्शन दे कर कहा हे राजन तुम उन दोनों वैश्यों को जोड़ दो और तुमने उनका जो धन लिया है उसे वापिस कर दो अगर ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारा धन, राज्य वैसंतान सभी को नश्ट कर दूँगा राजा को यह सब कहकर वै अंतरध्यान हो गए प्रातरकाल सभा में राजा ने अपना सपना सुनाया फिर बोले कि वनिक पुत्रों को कैट से मुक्त कर सभा में ले आओ दोनों ने आते ही राजा को प्रणाम किया राजा मीठी वानी में बोला भे महनुभाओ भाग्यवश ऐसा कठिन दुख तुमें प्राप्त हुआ है लेकिन अब तुमें कोई भै नहीं है ऐसा कहकर राजा ने उन दोनों को नए वस्तरापृशन पहनाए जितना धन उनका लिया था उससे दुगना धन वापिस कर दिया दोनों वैश्य अपने घर को चल दिये इती शिरी सत्यनार्ण प्रत कथा का तीसरा अध्याय संपूर्ण शिरी सत्यनार्ण कथा चौथा अध्याय सूच जी बोले वैश्य ने मंगलाचार कर अपनी यात्रा आरम की और अपने नगर की और चलने लगे उनके थोड़ी दूर जाने पर एक दंडी वेश्य धारी शिरी सत्यनार्ण ने उनसे पूछा हे सादू तेरी नाव में क्या है वनिक हस्ता हुआ बोला हे दंडी आप क्यों पूछते हो क्या धंलेने की इच्छा है मेरी नाव में तो बेलवै पत्ते भरे हुए है वैश्य के कठोर वचन सुन भगवान बोले तुमारा वचन सत्य हो दंडी ऐसे वचन कहे वहां से दूर चले गए और दूर जाकर समुंदर के किनारे पर बैठ गए दंडी के जाने के बाद सादू वैश्य ने नित्य किर्या के पस्चात नाव को उची उठते देखकर अचंभा माना और नाव में बेल पत्ते आदी देख वैश्य मूर्चि तो जमीन पर गिर पड़ा मूर्चा खुलने पर वैश्य अचंद शोक में डूब गया तब उसका दामाद बोला कि आप शोक न मनाए यह दंडी का श्राप है इसलिए हमें उनकी शर्ण में जाना चाहिए तब ही हमारी मनों कामना पूरी होगी दामाद की बात सुनकर वैश्य दंडी के पास पहुँचा और अच्चंत भक्ती भाव नमस्कार के साथ बोला मैंने आप से जो जो असत्य वचन कहे थे उनके लिए मुझे शमा दें ऐसा कहकर महन शोकातुर हो रोने लगा तब दंडी भगवान बोले हे वनिक पुत्र मेरी आज्या से बार बार तुमें दुख प्राप्त हुआ है तु मेरी पूजा से विमुक हुआ साधु बोला हे भगवान आपकी माया से ब्रह्मा आदी देवता भी आपके रूप को नहीं जानते हैं तब मैं अज्यानी कैसे जान सकता हूँ आप प्रसन हो ये अब मैं सामरथ्य के अनुसार आपकी पूजा करूँगा मेरी रक्षा करो और पहले के समा नौका में धन भर दो सादू वैश्य के भक्ति पूर्वक वचन सुनकर भगवान प्रसन हो गए और उसकी इच्छा नुसार वर्दान देकर अंतर ध्यान हो गए ससुर जमाई जब नाव पर आये तो नाव धन से भरी हुई थी पिर वही अपने अन्य साथियों के साथ सत्यनारण भगवान का पूजन कर अपने नगर को चल दिये जब नगर के नजदिक पहुँचे तो एक दूद को घर पर खबर करने के लिए भेज दिया दूद साधू की पत्नी को प्रणाम कर कहता है कि मालिक अपने दामात सैथ नगर के निकट आ गए है दूद की बात सुनकर साधू की पत्नी लिलावती ने बड़े हर्ष के साथ सत्यनारण भगवान का पूजन कर अपनी पुत्री कलावती से कहा मैं अपने पती के दर्शन को जाती हूँ तू कार्य पुरण कर शीग्र आ जाना माता के ऐसे वचन सुन कलावती जल्दी में परसाथ छोड़ अपने पती के पास चली गई परसाथ की अवग्या के कारण श्री सत्यनारण भगवान रुष्ट हो गए और नाव सहित उसके पती को पानी में डुबा दिया कलावती अपने पती को वहां न पाकर रोती हुई जमीन पर गर गई नौका को डूबा हुआ देख वै कन्या को रोता हुआ देख सादू दुखी होकर बोला हे प्रभू मुझसे तथा मेरे परिवार से जो भूल हुई है उसे शमा करें सादू के दीन वचन सुनकर शिरी सत्यनान भगवान प्रसन हो गए और आकाशवानी हुई हे सादू तेरी कन्या मेरे परसात को छोड़ कर आई है इसलिए उसका पती अद्रिश्य हो गया है यदीव है घर जाकर परसात खाकर लोटती है तो इसे इसका पती अवश्य मिलेगा ऐसी आकाशवानी सुनकर कलावती घर पहुँचकर परसात खाती है और फिर आकर अपने पती के दरशन करती है उसके बाद सादू अपने बंदू बांधों सैथ शिरी सत्यनारन भगवान का विधी विदान से पूजन करता है इस लोग का सुक भोग कर वैं अंत में स्वर्क को जाता है इती शिरी सत्यनारन भगवान व्रत कथा का चौथा अध्याय संपूर्ण शिरी सत्यनारन कथा माचवा अध्याय सूर्जी बोले हे रिशियों मैं और भी एक कथा सुनाता हूं उसे भी ध्यान पूरक सुनो प्रजा पालन में लीन सुंग द्वज नाम का एक राजा था उसने भी भगवान का परसात जाकर बहुत ही दुख सहन किया एक बार वन में जाकर वन पश्यों को मार कर वह बढ़के पेड़के नीचे आया वहां उसने ग्वालों को भक्ती भाव से अपने बंधों से सत्यनारन भगवान का पूजन करते देखा अभिमानवश राजा उन्हें देखकर भी पूजा एस्थान में नहीं गया और ना ही उसने भगवान को नमस्कार किया ग्वालों ने जब राजा को परसात दिया तो उसने वह परसात लेने से भी इनकार कर दिया और वह सब कुछ छोड़ कर नगर को चला गया जब राजा नगर में पहुँचा तो वहां सब कुछ तहस नहस हुआ पाया तो वह शीगर ही समझ गया यह सब भगवान ने किया है वह दुबारा गौलों के पास पहुचा और विधी पूरक पूजा करके परसात खाया तो शिरी सत्यनायन भगवान की किरपा से सब कुछ पहले जैसा हो गया दीर्ग काल तक सुख भोगने के बाद मरणों प्रांथ उसे स्वर्ग लोग की प्राप्ती होई जो मनुष्य परम दुरुलब इस वर्ग को करेगा तो सत्यनायन भगवान की अनुकमपा से उसे धन धानने की प्राप्ती होगी निर्दन धनी हो जाता है और भैमुक्त हो जीवन जीता है संतान हीन मनुष्य को संतान सुख मिलता है सारे मनुष्य पूरण होने पर मानव अन्त काल में वैंखुट धाम को जाता है सुख जी बोले जिनोंने पहले इस वर्ग को किया है अब उनके दूसरे जनम की कथा कहता हो वर्ग शतानन भ्रामण ने सुदामा का जनम लेकर मोक्ष की प्राप्ती की लकड हारे ने अगले जनम में निशाद बनकर मोक्ष प्राप्त किया उलका मुख नाम का राजा तशरत होकर वैंकुट को गए साधु नाम के वैश्य ने मोर धवज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मोक्ष पाया महाराज तुंग जवज ने स्वयम्व होकर भगवान में भक्ती युक्त हो करम कर मोक्ष पाया एती श्री सत्यनान व्रत कता का पांचवा अध्याय संपूर्ण